Hello everyone, welcome to our channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बैंक शाखा प्रबंधक को ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र कैसे लिखेंगे। ठीक है, जो बोर्ड बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये कई बार पूछा गया है। तो आइए देखते हैं कि ऋण प्राप्ति हेतु बैंक प्रबंधक को हम कैसे आवेदन पत्र लिखेंगे। ठीक है, तो देखिए, सबसे पहले लिखेंगे हम सेवा में श्रीमान शाखा प्रबंधक, भारतीय state bank of India, Gorakhpur. ठीक है, <clears throat> ये आप बढ़िया से लिखिएगा। ठीक है, सबसे पहले एग्जामिनर यही देखता है। ठीक है, क्या लिखेंगे? सेवा में श्रीमान शाखा प्रबंधक, भारतीय state bank of India, Gorakhpur. विषय क्या है? ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र। ठीक है, विषय जरूर डालिएगा कि किस विषय के लिए है यह। ठीक है, तो हमारा आज का विषय था कि बैंक शाखा प्रबंधक को ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र हम कैसे लिखेंगे। तो क्या लिखेंगे, विषय क्या है? ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र। फिर देखिए महोदय। ठीक है, अब आगे देखिए इसमें क्या लिखेंगे हम। देखिए, सविनय निवेदन है कि मैं 2022 में लखनऊ विश्वविद्यालय से बीए प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की है। ठीक है, लेकिन अभी तक हमें कोई रोजगार नहीं मिला है। सूत्रों से पता चला है कि विभिन्न ऋण योजनाओं के अंतर्गत आपका बैंक बेरोजगार युवकों को एक से दो लाख तक का ऋण प्रदान कर रहा है। ठीक है, <clears throat> एक बार और देख लीजिए क्या लिखेंगे हम लोग कि सविनय निवेदन है कि मैं 2022 में लखनऊ विश्वविद्यालय से बीए प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की है। आप कोई भी विश्वविद्यालय डाल लीजिएगा जिसमें आप लोग पढ़ते हैं। ठीक है, लेकिन अभी तक हमें कोई रोजगार नहीं मिला है। सूत्रों से पता चला है कि विभिन्न ऋण योजनाओं के अंतर्गत आपका बैंक बेरोजगार युवकों को एक से दो लाख तक का ऋण प्रदान कर रहा है। ठीक है, अब आगे देखिए, इतना लिखने के बाद आप लोग क्या लिखेंगे? अतः आपसे निवेदन है कि आवश्यक दस्तावेज भरवाकर हमें भी ऋण प्रदान करने की कृपा करें। ठीक है, ताकि हम कोई व्यवसाय कर सकें। इसको भी आप लोग बढ़िया से लिखिएगा, देख लीजिए एक बार और। अतः आपसे निवेदन है कि आवश्यक दस्तावेज भरवाकर हमें भी ऋण प्रदान करने की कृपा करें ताकि हम हम कोई व्यवसाय कर सकें। ठीक है, उसके बाद आप लोग यहाँ आइए, नीचे क्या लिखेंगे? भवदीय। ठीक है, इसमें अपना नाम नहीं लिखना है, जो भी मतलब क ख ग कुछ भी डाल सकते हैं आप, मतलब बॉयज के लिए भवदीय होगा और जब गर्ल लिखेंगे तो भवदिया हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप लोग दिनांक डाल लीजिएगा, जो दिनांक आप लोग डालना चाहते हैं उसको डाल लीजिएगा। ठीक है, तो यही था छोटा सा टॉपिक जो आपको नौ से दस नंबर दिला सकता है। ठीक है, तो आप लोग ध्यान से इसको देख लीजिएगा, इसको एक दो बार पढ़ लीजिएगा। ठीक है, कि बैंक शाखा प्रबंधक ऋण की प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र कैसे लिखते हैं। ठीक है, आप लोग को हमने लिख के दिखा दिया। तो आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।